C++ में Polymorphism के इस पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम निम्न करना सीखेंगे Polymorphism Virtual Function हम यह एक उधारन की मदद से करेंगे। इस टुटोरियल को रिकॉर्ड करने के लिए मैं उपयोग कर रही हूं Ubuntu OS version 11.10, G++ compiler version 4.6.1 सबसे पहले Polymorphism के परिचे से शुरू करते हैं Polymorphism भिन्न forms लेने की शमता है। यह समान नाम के function को भिन्न तरीकों से प्रियोग करने का mechanism है। अब Virtual Functions देखते हैं Virtual Function क्लास का Member Function है। यह अपनी derived class में ओवर्राइट किया जा सकता है। यह Virtual Keyword के साथ घोशित किया गया है। Virtual Function कॉल रन टाइम के समय हल की जाती है। अब Virtual Function पर एक उधारर देखते हैं। मैंने code पहले ही लिख लिया है। अब इसे पूरा समझते हैं। ध्यान दे हमारा file name virtual.cpp है। इस प्रोग्राम में हम rectangle, parallelogram और triangle का एरिया ग्याद करेंगे। यह आयो स्ट्रीम हमारी header file है। यहां मैं std name space उप्योग कर रही हूँ। फिर हमारे पास एक class parallelogram है। यह base class है। इसमें हमने integer variables width, height और ar घोशित किये है। यह protected घोशित किये गए है। फिर हमारे पास public की तरह घोशित function set values है। यहां हमने दो arguments a और b पास किये है। फिर हम public members प्रयोग करके protected members access करते हैं। यह हमारा virtual function area है। यहां हम parallelogram की area की गणना करते हैं। फिर हमारे पास derived class की तरह class rectangle है। यह base class parallelogram की properties को inherit करता है। यहां हम function area को override करते हैं। फिर हम rectangle के area की गणना करते हैं। और value print करते हैं। यहां हमारे पास triangle की तरह एक earned derived class है। यह भी base class parallelogram की properties को inherit करता है यहां दोबारा से हम function area को override करते हैं फिर हम triangle के area की गणना करते हैं और हम value print करते हैं यह हमारा main function है यहां हम class parallelogram का एक object P बनाते हैं हम यहां pointer parallel देख सकते हैं यह class parallelogram का pointer है यह base pointer कहलाता है base class का pointer, derived class के object को ingit कर सकता है यहां हम rectangle और triangle class के object बनाते हैं यहां P के address पर parallel को नियत किया गया है फिर हम arguments 3 और 2 पास करते हैं फिर हम function area को call करते हैं यहां rect के address पर parallel को नियत किया गया है rect class rectangle का object है दोबारा हम arguments 4 और 5 पास करते हैं और हम function area को call करते हैं और अंत में हम triangle के address पर parallel को नियत करते हैं trgl यह class triangle का object है यहां हम arguments 6 और 5 पास करते हैं और function area कॉल करते हैं और यह हमारा return statement है अब हम program निश्पादित करते हैं अपने keyboard पर एक साथ ctrl, alt और t की जबा कर terminal window खोलें compile करने के लिए type करें g++ virtual.cpp-o vir enter the bind type करें dot slash vir enter the bind आप देख सकते हैं कि output इस प्रकार प्रदर्शित होता है area of parallelogram is 6 area of rectangle is 20 और area of triangle is 15 अपनी slides पर वापस आते हैं इसको साराइशित करते हैं इस tutorial में हमने चीखा polymorphism virtual function उधारण virtual int area एक नियत कार्रे में rectangle, square और triangle के perimeter की गणना करें virtual function की तरह perimeter बनाए निमने link पर उपलब्द वीडियो देखें यह spoken tutorial project को साराइशित करता है अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं spoken tutorial project team spoken tutorials को उप्योग करके कारेशालाएं चलाती है ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं अधिक जानकारी के लिए क्रपया contact at spoken-tutorial.org को लिखें spoken tutorial project talk to a teacher project का हिस्सा है यह भारत सरकार के MSRD के ICT के माधियम से रस्ट्रिय साक्षारता मिशन द्वारा समर्तित है इस मिशन पर अधिक जानकारी निमन लिंक पर उपलब्द है IIT Bombay से मैं शुतियारे आपसे विजा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद कर दो